हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत welcome है एक बार फिर से हमारे चैनल Sudhakar Sir Classes पे। और ऑनेस्टली मैं आप सबको अब बता दूं कि आप लोगों को अब रेगुलर बेसिस पे एसएसटी के सारे वीडियोस इस पर्टिकुलर चैनल पे मिलेंगे, ठीक। तो इस पर्टिकुलर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक चीज़ कह देना चाहता हूं कि प्लीज़ इस चैनल को सपोर्ट करिए, आगे बढ़ाइए। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और अपने उन सभी फ्रेंड्स तक शेयर करिए जो क्लास टेंथ में इस बार हैं, क्योंकि क्लास टेंथ का उनको बेस्ट से बेस्ट मटेरियल एसएसटी का यहाँ प्रोवाइड किया जाएगा। और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके हर वीडियोस की। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे चैप्टर फर्स्ट Class 10 Civics का Power sharing. ठीक, एक शॉर्ट समरी के बेसिस पे इस चैप्टर को पूरा हम कवर करेंगे। ओके, तो सब लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। इस चैप्टर से रिलेटेड हर एक डाउट, हर एक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने जा रहे हैं। ठीक, तो चलिए ध्यान दीजिए। अब देखिए, जैसे चैप्टर का नाम क्या है, चैप्टर का नाम है Power sharing. पढ़ के ही समझ में आता है यहाँ पे क्या कहा जा रहा है। यहाँ पे पावर्स को शेयर करने की बात की जा रही है। पावर्स को क्या करने की बात की जा रही है, शेयर करने की बात की जा रही है। ठीक, पावर्स को शेयर करने की बात यहाँ पे की जा रही है। बहुत सिंपल सा ये आपका कॉन्सेप्ट है, बहुत सिंपल सा चैप्टर है। और इस चैप्टर को अच्छे तरीके से क्लियर करने के लिए एनसीईआरटी बुक ने दो कंट्रीज की स्टोरी ली है, एक बेल्जियम की और एक श्रीलंका की। तो दोनों स्टोरीज को कवर अप करने के बाद हम कंपेयर भी करेंगे और कंपेयर करके हमको Power sharing का एक बेटर आउटकम मिलेगा कि एक्चुअली में Power sharing का सोसाइटी में क्या इंपॉर्टेंस है, what is the exact importance of power sharing in our society. Okay, तो वो हम लोग बाद में देखेंगे, पहले Power sharing क्या ये देखते हैं। ठीक है, तो आप लोग ध्यान देना, Power sharing क्या, Power sharing की डेफिनेशन अगर हम बताएं तो क्या है, decentralisation of powers equally in various units known as power sharing. जब किसी पावर्स को हम क्या करते हैं, जब किसी पर्टिकुलर चीज को अगर शेयर करना है, फॉर एग्जाम्पल आप ये देखिए, ये पेन है आपका, ठीक है, अगर मुझे इस पेन को क्या कहते हैं शेयर करना होगा चार से पांच लोगों के बीच में इक्वली, तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले इसे सेंट्रलाइज फॉर्म से डिसेंट्रलाइज फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। जब तक इसको सेंट्रलाइज फॉर्म से डिसेंट्रलाइज फॉर्म में कन्वर्ट नहीं करेंगे तब तक इसे शेयर करना पॉसिबल नहीं है। तो सबसे पहले किसी भी चीज को अगर शेयर करना है तो इसको डिसेंट्रलाइज फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। बिना डिसेंट्रलाइज फॉर्म में कन्वर्ट किए हम शेयर उसे नहीं कर सकते हैं, ये आप सबको पता है। ठीक, तो यहाँ पे किसको शेयर करने की बात की जा रही है, यहाँ पे शेयर करने की बात की जा रही है पावर्स को। फॉर एग्जाम्पल जैसे सपोज करो कि ये पावर है, ये आपका क्या है, ये पावर है, और अगर हमें इस पावर को शेयर करना है, अगर हमें इस पावर को शेयर करना है तो हम क्या करेंगे, अगर हमें इस पावर को शेयर करना है तो हम क्या करेंगे, इसे डिसेंट्रलाइज फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। किस फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, डिसेंट्रलाइज फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। डिसेंट्रलाइज फॉर्म में, डिसेंट्रलाइज फॉर्म में अगर आप इस पावर को कन्वर्ट करेंगे तभी Power sharing पॉसिबल है, अदरवाइज नहीं। फॉर एग्जाम्पल आप लोग यहाँ ध्यान दीजिए, जैसे ये पावर है, ये आपका पावर है, अब ये पावर अभी सेंट्रलाइज फॉर्म में है, तो अगर पावर सेंट्रलाइज फॉर्म में है तो इसको शेयर करना पॉसिबल नहीं है। और अगर पावर कहीं भी सेंट्रलाइज फॉर्म में होता है तो उससे कंफ्लिक्ट की पॉसिबिलिटीज बहुत बड़ी होती है।
ठीक है ना। इस चीज़ को आप लोग समझते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे डिक्टेटरशिप वाली गवर्नमेंट होती है, या आप बात कर लो किसी भी एक, सपोज करो कि मैं एक अच्छा सा एग्जांपल आपको देता हूँ कि आपके फादर आते हैं घर में, आप तीन चार भाई बहन हैं, वो एक को दस रुपये दे दें, बाकी किसी को कोई पैसा ना दें, तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा, सारे भाइयों बहनों में लड़ाई होने लगेगी आपस में। और वहीं पे फादर अगर सभी भाइयों बहनों के बीच में इक्वली पैसा दे दें, पाँच पाँच रुपये सबको दे दें, तब उनके बीच में जो लड़ाई झगड़े की पॉसिबिलिटीज़ थी वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। तो आप लोग इस चीज़ को याद रखिएगा, जब भी पावर सेंट्रलाइज फॉर्म में होती है कॉन्फ्लिक्ट की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और कॉन्फ्लिक्ट की पॉसिबिलिटीज़ हमेशा बनी रहती है, ठीक, ये भी कह सकते हो। तो यहाँ ध्यान देना, अब यहाँ पे सपोज करो ये पावर है, अब पावर्स को हम डिसेंट्रलाइज फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं, हमने ये पावर को कर दिया डिसेंट्रलाइज और ये हर एक इक्वल यूनिट है, एक सेकेंड, ठीक, ये हर एक इक्वल यूनिट है, ये हर एक इक्वल यूनिट है। तो पावर्स को जब इक्वली वेरियस यूनिट्स में क्या कर देते हैं, पावर्स को जब इक्वली वेरियस यूनिट्स में हम क्या कर देते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, तो यही पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट आपका कहलाता है Power sharing. Power sharing का मतलब क्या होता है, decentralisation of power equally at various unit considered as power sharing. ठीक, पावर को यहाँ पे शेयर करने की बात की जा रही है, तो पावर्स को शेयर हम तभी कर सकते हैं जब हम इक्वली से क्या करें, जब हम इसे इक्वली अलग अलग यूनिट्स में डिवाइड कर दें। Is it simple? और Power sharing करना क्यों बहुत ज़रूरी है? Power sharing इसलिए करना ज़रूरी है क्योंकि Power sharing करने के बाद सोसाइटी में, कम्युनिटीज़ के बीच में कॉन्फ्लिक्ट की पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी हद तक कम हो जाती है। ओके, तो अब कई बच्चे कई बार पूछते हैं कि सर Power sharing का एडवांटेज क्या है, Power sharing का डिसएडवांटेज क्या है। तो देखो एडवांटेज और डिसएडवांटेज ना, ये हम अपने अपने प्रोस्पेक्टिव से देखें। अब सपोज करिए कि कहीं पे चार भाई रह रहे हैं और चारों भाइयों में बहुत यूनिटी है, बहुत यूनिटी है, उनके बीच में अच्छा कोऑर्डिनेशन कोऑपरेशन है, अच्छी खासी उनके बीच में यूनिटी है। अगर हम वहां पे Power sharing कॉन्सेप्ट को अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, उनकी यूनिटी ब्रेक हो जाएगी, ठीक, क्योंकि वहां पे Power sharing तो एक डिसएडवांटेज का वर्क करेगा, उनकी यूनिटी टूट जाएगी। लेकिन अगर उन चारों भाइयों के बीच में बहुत लड़ाई होती है, बहुत झगड़े होते हैं, और हम अगर वहां पे Power sharing कॉन्सेप्ट को अप्लाई करते हैं तो वो क्या करेगा, वो एक एडवांटेज का काम करेगा। उनके बीच में जो पहले कन्फ्लिक्ट ज़्यादा होते थे उसकी पॉसिबिलिटीज़ को काफ़ी हद तक कम कर देगा। तो I hope आप लोगों को Power sharing कॉन्सेप्ट समझ में आ गया हो। Power sharing क्या है, Power sharing का मतलब है ये एक ऐसा पर्टिकुलर टर्म है, या आप कह सकते हो एक ऐसा पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट जिसमें ये बताया जाता है कि पावर्स को इक्वली अगर हम अलग अलग यूनिट्स में डिवाइड कर दें तो यही आपका Power sharing है। और ऐसा करने से सोसाइटी में कन्फ्लिक्ट की पॉसिबिलिटीज काफ़ी हद तक कम होती है। ठीक, तो आप लोग एक चीज़ अब यहाँ देखिएगा, एनसीईआरटी ने क्या किया है, क्लास टेन के एनसीईआरटी बुक ने Power sharing कॉन्सेप्ट को अच्छे तरीके से कवर अप करने के लिए दो कंट्रीज की स्टोरीज ली है, एक बेल्जियम की और दूसरी श्रीलंका की। तो चलिए दोनों कंट्रीज के स्टोरीज को कवर करते हैं और कवर करने के बाद दोनों स्टोरीज को आपस में कंपेयर करेंगे और कंपेयर करने के बाद आउटकम्स देखेंगे Power sharing का कि जहां पे पावर्स को इक्वली डिवाइड कर दिया गया वहां पे क्या था और जहां पे पावर्स डिवाइड नहीं हुआ वहां पे क्या आउटकम्स था। ठीक, तो I hope यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया हो। हम लोग चलते हैं अब बेल्जियम की स्टोरी पे। ओके।
क्या हाल है, क्या हाल है, कहीं गए नहीं थे क्या? हम इसेंशियल फैक्ट अबाउट बेल्जियम, ठीक है, कुछ फैक्ट्स पहले देख लेते हैं बेल्जियम के बारे में, क्योंकि यहाँ से भी आपके very short type of questions या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपके बनते हैं, ठीक है ना। तो कुछ फैक्ट्स दे, देख लेते हैं, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में, बोर्ड एग्जामिनेशंस में कई बार इन फैक्ट्स के ऊपर भी एक एक दो नंबर के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो हम एक भी नंबर मिस नहीं करेंगे, हम सारी चीज़ों को कवर अप करके चलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला फैक्ट देख लेना, सबको पता है बेल्जियम क्या है। बेल्जियम एक यूरोपियन कंट्री है, यूरोप कॉन्टिनेंट में है। बेल्जियम एक यूरोपियन कंट्री है सबसे पहले। दूसरी चीज़ क्या है, ये चार कंट्रीज से अपनी पॉलिटिकल बाउंड्री शेयर करती है। मैंने बार बार बताया, Belgium share its political boundary with four countries and these countries are France, Luxembourg, Netherland and Germany, ठीक है। ये लिखना जरूरी नहीं है, याद रखना, Germany, France, Luxembourg and Netherland, इन चारों कंट्रीज से बेल्जियम क्या करता है, अपने पॉलिटिकल बाउंड्री को शेयर करता है। तो ये आप लोग याद रखना, क्योंकि कई बार बोर्ड एग्जामिनेशन में ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि which of the following countries not share their political boundary with Belgium. तो तीन तो ये रहेगा, एक ऑप्शन कोई और दे देगा, तो इसको आप लोग अपने दिमाग में रखना, एक भी नंबर किसी का मिस नहीं होना, ठीक। आगे ध्यान देना। अब इसके बाद बेल्जियम इंडिपेंडेंट कब हुआ था, तो ये आप लोग याद रखना 1830 में बेल्जियम इंडिपेंडेंट हुआ था। जब क्या कहते हैं यूरोप में जुलाई रिवोल्यूशन हुआ था, उस समय आपके क्या कहते हैं फ्रांस में, फ्रांस से ही शुरू हुआ था, मैं उसको भी बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा आप लोग। फ्रांस में उस समय चार्ल्स टेन बर्बन किंग थे और वहाँ पे मोनार्की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी, और उसी टाइम पर क्या कहते हैं वहाँ पर आपके जुलाई रिवोल्यूशन हुआ था, और जुलाई रिवोल्यूशन से ही आपका बेल्जियम नीदरलैंड से अलग हुआ था 1830 में। तो ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछा है कि बेल्जियम कब आज़ाद हुआ था, तो याद रखना 1830 में जुलाई रिवोल्यूशन से ये नीदरलैंड, जुलाई रिवोल्यूशन के थ्रू नीदरलैंड से ये क्या हुआ था, आज़ाद हुआ था। तो कुछ ये इसेंशियल फैक्ट्स मैंने आपको बेल्जियम के बारे में बता दिया, इस चीज़ को आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ आपको बता दें, बेल्जियम की जो कैपिटल सिटी है वो आपका ब्रसेल्स है, ये अभी बता दे रहे हैं। बेल्जियम की कैपिटल सिटी ब्रसेल्स है, और यूरोपियन यूनियन का, यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर भी कहाँ पर है, यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर भी आपके बेल ब्रसेल्स में है।
वाटरलू से 80 किलोमीटर, सॉरी ब्रसेल से 80 किलोमीटर साउथ में एक जगह है वाटरलू, जहां पे बहुत फेमस बैटल लड़ा गया था 1815 में नेपोलियन बोनापार्ट के बीच में और कुछ यूरोपियन पावर्स के बीच में। तो ये चीज़ आप लोग अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा। ये मैंने कुछ आपको फैक्ट बता दिया है। अब हम स्टार्ट करेंगे क्या, अब हम स्टार्ट करेंगे बेल्जियम के एथनिक कंपोजिशन को। ठीक, रोटी पियेंगे आप लोग? नहीं, आप लोग को नहीं देंगे बट ठीक। चलिए अब बेल्जियम के एथनिक कंपोजिशन को देखते हैं। ओके Sudhakar सर बहुत फ्रूटी पी रहे हैं आप, हैं? बर्थडे है, हैप्पी बर्थडे। चलो यहाँ, चलो यहाँ आप लोग फोकस करो, बस एक दो टॉपिक और पढ़ा दें, इसके बाद फिर सेकंड पार्ट में देंगे ना, एक पार्ट में। Ethnic composition of Belgium, ethnic composition of Belgium, ठीक है ना। चलो बहुत ध्यान से देखते हैं ethnic composition of Belgium. Belgium का एथनिक कंपोजिशन क्या था। अब यहाँ पे मैं आप लोगों को एक छोटा सा होमवर्क दे रहा हूँ, जो भी बच्चे जानते हो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि इथेनिक टर्म का मतलब क्या है। What do you all mean by the term ethnic, what do you all mean by the term ethnic. Ethnic word से आप लोग क्या समझते हैं, ये लोग आप लोग सारे के सारे जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं प्लीज आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिए कि इथेनिक टर्म्स का मतलब आप क्या समझते हैं। छोटा सा टर्म है, जरूर बताइए। ठीक, अब आगे चलते हैं। अब हम लोग लेंगे ग्रीन। चलो आगे ध्यान दो। सबसे पहले देखो बेल्जियम के एथनिक कंपोजिशन को हम कवर कर, कवर अप करने चल रहे हैं, तो बहुत ध्यान से आप लोग समझिएगा। बेल्जियम की जो टोटल पॉपुलेशन थी उस टोटल पॉपुलेशन का 59%, बेल्जियम की टोटल पॉपुलेशन का 59% वहां पे ऐसे लोग थे जो कैसी लैंग्वेज बोलते थे, जो आपके बोलते थे डच लैंग्वेज। कैसी लैंग्वेज बोलते थे? 59% population of Belgiums are speaking Dutch language and they live in and they live in Flemish region. और ये लोग जहां पे रहते थे उस जगह को क्या बोलते थे? Flemish region. तो ये बहुत अच्छे से अपने दिमाग में आप लोग बैठा लीजिएगा, ठीक है। मैंने क्या बताया, बहुत ध्यान से देखिएगा। बेल्जियम का जो टोटल पॉपुलेशन था उस टोटल पॉपुलेशन का 59% वहां पे ऐसी पॉपुलेशन थी जो डच स्पीकर्स थी। कैसे स्पीकर्स थे? डच स्पीकर्स। ये लोग डच लैंग्वेज बोला करते थे, ठीक है। और ये लोग जिस जगह पर रहते थे उस जगह को क्या कहते थे? Flemish region. Is it clear? अब देखते हैं सेकंड। इसके बाद forty percent, forty percent population जो बेल्जियम की थी, they are speaking French language. Forty percent population of forty percent population of Belgium are speaking French language and they all live in Wallonia region. Okay, ये लोग जिस जगह पर रहते थे उसको क्या बोलते थे? उसको बोलते थे Wallonia region. Is it clear? And the remaining one percent population of Belgium and the remaining one percent population of Belgium are speaking German language, and the remaining one percent population of Belgium are speaking German language. और एक परसेंट जो पॉपुलेशन थी वो जर्मन लैंग्वेज बोलती थी। और ये लोग कहाँ रहते थे? ये लोग रहते थे जहां पर बेल्जियम, जहां पर बेल्जियम जर्मनी से बॉर्डर शेयर करता था, उसी बॉर्डर एरियाज में ये वन परसेंट जर्मन स्पीकर्स रहते थे। कहने का ये मतलब है कि जहां पर बेल्जियम जर्मनी से बॉर्डर शेयर करता था अपने पॉलिटिकल बॉर्डर को, उन्हीं बॉर्डर एरियाज में ये वन परसेंट जर्मन स्पीकर्स आपके रहते थे। तो that is the ethnic composition of Belgium. एक बार मैं फिर से बोल रहा हूँ, ध्यान से सुन लेना क्या है। 59% population of Belgium are speaking Dutch language and they live in Flemish region, and the next forty percent of French, forty percent of population, forty percent population of Belgium are speaking French language and they live in Wallonia region, and the one percent population of German speak one percent population of Belgium sorry speaking German language and they live in the border area of Germany and Belgium. Okay, तो I hope ये बेल्जियम का एथनिक कंपोजिशन आप लोग को समझ में आ गया हो, लेकिन अभी पूरी तरीके से समझ नहीं आया क्योंकि मैंने एथनिक कंपोजिशन बताया है। अब इस एथनिक कंपोजिशन को देखकर आप लोग ये बताइए कि यहाँ पे मेजॉरिटी किसकी है, मेजॉरिटी किसकी है, ठीक है। कह सकते हो कि नंबर ऑफ पॉपुलेशन किन कम्युनिटीज के ज्यादा है, तो नंबर ऑफ पॉपुलेशन सबसे ज्यादा किन की है, डच स्पीकर्स की 59%, और उसके बाद 40% कौन है, फ्रेंच स्पीकर, और 1% कौन है, जर्मन स्पीकर। तो अभी इस चीज को अपने दिमाग में बैठा के आप लोग रखिए कि बेल्जियम की जो पॉपुलेशन थी, बेल्जियम की पॉपुलेशन में मेजॉरिटी वहां पे किसकी थी, मेजॉरिटी थी डच स्पीकर्स की, माइनॉरिटी किसकी थी, फ्रेंच स्पीकर्स की और जर्मन स्पीकर्स की। ओके, तो हम लोग आगे चलते हैं, ठीक। I hope यहाँ तक आप लोग को चीजें क्लियर हो गई हो। कोई अगर डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिए। और आप लोगों को मैंने एक छोटा सा होमवर्क दिया है कि इथेनिक वर्ड का, इथेनिक पर्टिकुलर एथेनिक टर्म का मतलब क्या है वो आप लोग बताइए, ठीक। चलते हैं आगे, वेल डिटेल तरीके से चीजें कवर करेंगे, ऐसे कवर अप करेंगे कि बोर्ड एग्जामिनेशंस में अगर कोई क्वेश्चन आए यहाँ से तो वह आपके पहुंच से बाहर ना जाए, उसको आप लोग अटेम्प्ट कर सकें, ठीक है। कॉन्सेप्ट भी क्लियर करेंगे, फैक्ट्स को भी कवर करते चलेंगे, कोई भी क्वेश्चन बोर्ड एग्जामिनेशन में आए तो वो आपसे बाहर ना जाए, बस यही मेरा एक छोटा सा ऑब्जेक्टिव है। ओके, अब आगे देखते हैं, चलिए सब लोग ध्यान दीजिए, ठीक। अब यहाँ पे देखिए, आप लोगों को ये तो मैंने बता दिया कि बेल्जियम में मेजॉरिटी किसकी थी। बेल्जियम एथनिक कंपोजिशन देख के हमने ये समझा कि बेल्जियम में मेजॉरिटी है वहां के डच स्पीकर्स की और माइनॉरिटी किसकी है, फ्रेंच स्पीकर्स और जर्मन स्पीकर्स की, ठीक। तो आगे देखते हैं, अब आगे देखो, मैं यहाँ पे मैप बनाने चल रहा हूँ, कोई एग्जैक्टली मैप उस तरह बने कि ना बने भगवान जाने, लेकिन आप लोग को समझाने के लिए I think ये ठीक रहेगा। ओके, is it clear? ये हमारा क्या है, बेल्जियम है।
बेल्जियम का मैप हॉरिजॉन्टली एक्सपांड करता है कि वर्टिकली, इस पर आप लोग मत जाइए, आप लोग बस यहाँ फोकस करिए, ठीक। अब बेल्जियम का कैपिटल सिटी बहुत ध्यान देखिएगा, ये मैंने बना दिया बेल्जियम की कैपिटल सिटी ब्रसेल्स। ये मैप बनाना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि चीज़ें आपको समझाना बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, अब आगे ध्यान देना। अब देखो टोटल, अगर टोटल बेल्जियम की बात करें तो मैंने अभी बताया कि टोटल बेल्जियम में 59% पॉपुलेशन ऐसी थी जो कैसी लैंग्वेज बोलती थी, जो आपकी बोलती थी डच लैंग्वेज। जो कैसे लैंग्वेज बोलते थे, they are Dutch speakers. और 40% ऐसे थे जो क्या बोलते थे आपके, जो आपके फ्रेंच स्पीकर्स थे, फ्रेंच लैंग्वेज बोलते थे। ये पूरे बेल्जियम का एथनिक कंपोजिशन था। लेकिन अगर हम वही बात करें, लेकिन अगर हम वही बात करें ब्रसेल्स के एथनिक कंपोजिशन की, जो कि बेल्जियम की कैपिटल सिटी है, ब्रसेल्स के एथनिक कंपोजिशन की आप बात करेंगे तो यहाँ पे 80% आपके फ्रेंच स्पीकर्स थे। अगर हम सेपरेटली बात करें केवल कैपिटल सिटी की तो 80% पॉपुलेशन यहाँ पे फ्रेंच स्पीकर्स थी और 20% पॉपुलेशन यहाँ पे कैसे थे, 20% पॉपुलेशन यहाँ पे डच स्पीकर्स थे। Is it clear? बहुत ध्यान से आप लोग समझिएगा, यही वो कंट्रोवर्शियल पॉइंट है जिसके कारण दोनों कम्युनिटीज को आपस में क्या करना पड़ा, एकोमोडेशन, अपने प्रॉब्लम्स को सेटल डाउन करना पड़ा इसी कंट्रोवर्शियल।